स्वागत है दोस्तों, मैं हूं Gourav Jain, आप देख रहे हैं यूनिक गुरु 687। ये है हमारा वीडियो नंबर 15, जिसमें हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं रेक्टेंगल के बारे में। रेक्टेंगल क्या होता है? जिसमें चार साइड्स होते हैं, जिसका आमने सामने वाला साइड जो होता है वो बराबर होता है। ये साइड इस साइड के साथ बराबर होगा और ये साइड हमारा इस साइड के साथ बराबर होगा। तो ये इसको हम लोग क्या बोलते हैं? लेंथ। जो ल-, बड़ा साइड होता है उसको हम लोग लेंथ बोलते हैं, और जो थोड़ा कम बड़ा साइड होता है उसको हम लोग बोलते हैं ब्रीथ, ठीक है ना। तो लेंथ को हम लोग स्मॉल एल के तौर पे इंडिकेट कर सकते हैं और ब्रीथ को हम लोग स्मॉल बी के फॉर्म पे इंडिकेट कर सकते हैं। अ, दो बिंदु को हम लोग जोड़ सकते हैं कोना कोना वाला, और हम लोग ये जो रेखा बनेगा इसको हम लोग बोलेंगे डायगोनल। इसको हम लोग स्मॉल डी से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। वैसे हम ये डायगोनल इस साइड से भी बना सकते थे, इस साइड से भी बना सकते हैं, ठीक है ना। तो ये इसको हम लोग बोलेंगे डायगोनल। चलिए, तो सबसे, अ, दो ही चीज़ निकालने बोलता है हमको, या तो पेरीमीटर निकालने बोलता है या फिर एरिया निकालने बोलता है। पेरीमीटर क्या हुआ? साइड साइड का बॉर्डर का साइज को हम लोग क्या बोलते हैं? पेरीमीटर बोलते हैं। तो इसमें क्या है, दो ठो लेंथ है और दो ठो ब्रीथ है, तो two L plus two B, और अगर हम लोग टू कॉमन ले लिए तो बन गया two into L plus B. तो पेरीमीटर का फॉर्मूला हो गया two into L plus B. इस तरीके से आप इस फॉर्मूला को याद रख सकते हैं। तो ये फॉर्मूला हम लोग नहीं है, एक्चुअली फॉर्मूला ये है। तो फॉर्मूला कैसे फॉर्म्ड हुआ ये मैं बताया, क्योंकि दो ठो लेंथ होता है, दो ठो ब्रीथ होता है, तो two L plus two B. अब टू कॉमन ले लिए तो two into L plus B. तो एरिया का फॉर्मूला है हमारा L into B, length into breadth, लंबाई इंटू चौड़ाई, इसका एरिया का फॉर्मूला है। चलिए अब हम लोग सीधा सीधी प्रैक्टिकल के चलते हैं, इतना ही फॉर्मूला था, चल रहा है। देखिए पहला क्वेश्चन आपका, पहला क्वेश्चन है find the area of the and the perimeter of a rectangular having length 12 centimetre and breadth 10 centimetre. हम लोग को क्या चीज़ निकालने बोला है, एक एरिया निकालने बोला है, पेरीमीटर भी निकालने बोला है एक ठो रेक्टेंगुलर का, जिसका लेंथ और ब्रीथ दे दिया है, जिसका लेंथ दे दिया है 12 सेंटीमीटर और ब्रीथ दे दिया है 10 सेंटीमीटर। तो इसका हमको पेरीमीटर और एरिया निकालना है। तो एरिया का फॉर्मूला हम लोग को पता है लेंथ इंटू ब्रीथ। लेंथ हमारा 12 सेंटीमीटर, ब्रीथ हमारा 10 सेंटीमीटर। तो जब हमारा सेंटीमीटर में है तो आंसर आएगा हमारा सेंटीमीटर का स्क्वायर, क्योंकि ये एरिया है, एरिया में मीटर में रहेगा तो मीटर का स्क्वायर में आएगा और सेंटीमीटर में है तो सेंटीमीटर का स्क्वायर। वैसे आप फॉर्मूला से भी देख सकते हैं, 12 सेंटीमीटर इंटू 10 सेंटीमीटर, 12 इंटू दस एक सौ बीस, सेंटीमीटर इंटू सेंटीमीटर मतलब सेंटीमीटर का स्क्वायर, तो हमारा आ गया 120 सेंटीमीटर का स्क्वायर एरिया। अभी हम लोग पेरीमीटर निकालना है, तो पेरीमीटर का फॉर्मूला हम लोग याद किए थे two into L plus B. तो टू इंटू लेंथ हमारा दे दिया है ट्वेल्व सेंटीमीटर, ब्रीथ दे दिया है टेन सेंटीमीटर, तो हो गया हमारा two into twelve plus ten हो गया हमारा twenty two, twenty two into two हो गया हमारा फोर्टी फोर सेंटीमीटर। तो इसका पेरीमीटर हो गया फोर्टी फोर सेंटीमीटर और एरिया हो गया वन ट्वेंटी सेंटीमीटर का स्क्वायर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखिए दूसरा क्वेश्चन है, a field is in the form of a rectangular rectangle having the sides in the ratio of two is to three. एक फील्ड है जो रेक्टेंगुलर टाइप का है, जिसका रेशियो क्या है टू इज टू थ्री है, मतलब, अ, रेशियो दे दिया है लेंथ और ब्रीथ का, अ, ब्रीथ और लेंथ का जो भी, तो टू इज टू थ्री दिया है, तो उसी हिसाब से हम लोग देखेंगे। तो मान लेते हैं उसका ब्रीथ कितना है टू एक्स है, तो लेंथ कितना होगा थ्री एक्स होगा। मतलब लेंथ और ब्रीथ का रेशियो क्या है टू इज टू थ्री है। अगर ब्रीथ हमारा टू है तो लेंथ हमारा थ्री है। अब किस नंबर का टू या थ्री तीन गुना है ये पता नहीं, बोल के हम उसको एक्स मान लिए, तो टू एक्स और थ्री एक्स हो गया। The area of the field is one point five hectare, area दे दिया है one point five hectare. Find the length and breadth of the field, length और ब्रीथ निकालना है फील्ड का। तो देखिए एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रीथ, और 1.5 हेक्टर है, हेक्टर को हम लोग मीटर में कन्वर्ट कर देते हैं, तो एक हेक्टर में हमारा 10,000 मीटर होता है, एक हेक्टर में हमारा 10,000 मीटर का स्क्वायर होता है। तो यहाँ पे हम लोग डाल दिए 10,000 मीटर का स्क्वायर। एरिया है ना, तो मीटर में नहीं होगा, मीटर का स्क्वायर होगा। एक हेक्टर हमारा 100 मीटर इंटू 100 मीटर होता है, यानी कि 10,000 मीटर का स्क्वायर होता है एक हेक्टर, ठीक है ना। तो एक हेक्टर, तो हेक्टर के को मीटर में कन्वर्ट करने के लिए हम लोग 10,000 मीटर का स्क्वायर लिख दिए। लेंथ इंटू ब्रीथ, लेंथ पता नहीं, उसको हम लोग थ्री एक्स लिए हैं और ब्रीथ हमारा टू एक्स है। पॉइंट हटा देंगे तो fifteen by ten into ten thousand है, 10,000 मीटर का स्क्वायर, इंटू का एक जीरो डिवाइड का एक जीरो कट गया। अभी आ गया हमारा three into two six, x into x x square equal to fifteen into thousand fifteen thousand metre का स्क्वायर आ गया। तो सिक्स इंटू में है, इक्वल टू के उधर जाएगा तो ये हमारा क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। इक्वल टू किधर आएगा, डिवाइड हो जाएगा, इधर इंटू में है। तो देखिए थ्री से काटे टू टाइम्स में, थ्री से काटे फाइव टाइम्स में। अब ये जीरो पर ले ले रहे फिफ्टी, दो का आधा एक और पचास का आधा पच्चीस, और यहाँ दो जीरो बचा हुआ तो दो जीरो ऊपर ले लिए, पच्चीस सौ आया। तो हमारा एक्स स्क्वायर आ गया हमारा ट्वेंटी फाइव हंड्रेड मीटर का स्क्वायर। तो ये जो एक्स स्क्वायर है इक्वल टू उधर जाएगा तो हो जाएगा रूट, Root of twenty five hundred metre का स्क्वायर। तो देखिए ट्वेंटी फाइव का रूट हो गया फाइव, दो जीरो का रूट हो गया एक जीरो, मीटर का स्क्वायर का रूट हो गया मीटर, क्योंकि स्क्वायर रूट कैंसिल, तो आ गया हमारा फिफ्टी मीटर। एक्स आ गया हमारा फिफ्टी मीटर। हमको पूछा है लेंथ और ब्रिथ, तो लेंथ था हम लोग का थ्री एक्स, यानी कि थ्री इंटू फिफ्टी, क्योंकि एक्स आया हमारा फिफ्टी मीटर, तो थ्री इंटू फिफ्टी मीटर यानी कि वन फिफ्टी मीटर, और ब्रीथ हम लोग लिए थे टू एक्स, तो एक्स के जगह डाल दिएंगे फिफ्टी मीटर, तो टू इंटू फिफ्टी यानी कि हंड्रेड मीटर। तो ये क्वेश्चन भी हमारा सॉल्व हो गया। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री में बोला है if three angles of equilateral quadrilateral are fifty degree, seventy five degree and eighty degree. Quadrilateral मतलब जिसका चार साइड है, चार कोना है, मतलब क्या है, ये एक तो रेक्टेंगल है, उस फील्ड में तीन एंगल दे दिया है, एक फिफ्टी डिग्री एंगल है, एक साइड हमारा सेवेंटी फाइव डिग्री है, एक साइड हमारा एट्टी डिग्री है, तीन साइड दे दिया है। Then find the remaining angle of the quadrilateral. तो रिमेनिंग एंगल कितना होगा इस क्वाड्रिलेटरल का, क्वाड्रिलेटरल मतलब रेक्टेंगल का। तो देखिए टोटल जो हमारा रेक्टेंगल होता है इसका साइज होता है थ्री सिक्सटी डिग्री। इससे हम लोग जितना जितना साइड है तीनों साइड को माइनस कर देंगे तो चौथा साइड हमको पता चल जाएगा। तो minus fifty degree, minus seventy five degree, minus eighty degree, जो आ गया वो हमारा आंसर हो जाएगा। तो थ्री सिक्सटी से पचास गया तीन सौ दस, तीन सौ दस से पचहत्तर गया दो सौ पैंतीस, दो सौ पैंतीस से अस्सी घटा देंगे। तो छोड़िए हम लोग क्या करते हैं, पहले ये जो माइनस करने वाला है इनको पहले ऐड कर देते हैं। तो अस्सी पचास एक सौ तीस और सत, seventy five, two hundred five degree. अब इससे इसको माइनस कर दिया, दस से पाँच गया पाँच, ये पाँच और तीन से दो गया, तो एक सौ पचपन डिग्री आ गया हमारा आंसर। तो हमारा जो रिमेनिंग एंगल होगा वो हमारा एक सौ पचपन डिग्री का होगा। चलिए इसको मिटा देते हैं, ये भी क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो गया। क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर में दिया है let one side and diagonal of a rectangle be six centimetre and ten centimetre. एक रेक्टेंगल है, है ना, और उसमें डायगोनल भी है, जिसका एक साइड हमारा छः सेंटीमीटर है, छः सेंटीमीटर है, हाँ छः सेंटीमीटर है, और डायगोनल हमारा टेन सेंटीमीटर है। Then find the area of the rectangle. तो हमको इसका क्या निकालना है, एरिया निकालना है।
एरिया तो जानते हैं हम लोगन एरिया निकालने के लिए हम लोग को क्या चाहिए, लेंथ और ब्रिथ। तो लेंथ है हमारे पास बट ब्रिथ चाहिए। तो ये वाला ये मान लेते हैं एक तो हमारा रेक्टेंगल है, इसके हम लोग को दो साइड पता है, तीसरा साइड निकालना है। तो पाइथागोरन थ्योरम का हम लोग यूज़ करके तीसरा साइड निकाल लेंगे, A square plus B square equal to C square. तो देखिए यहाँ पे बन रहा है हमारा 90 डिग्री, तो 90 डिग्री के ठीक अपोजिट वाला ये जो डायगोनल है ये हो गया हमारा सी, और नीचे जो हमारा बे बी हो गया बेस, और ये साइड वाला हो गया ए। मतलब हम लोग को निकालना क्या है, ए निकाल लेना है। तो ए निकालना है, बी हम लोग को पता है, बी हम लोग का कितना है, छः सेंटीमीटर है, तो सिक्स छः सेंटीमीटर का स्क्वायर, बी का स्क्वायर मतलब सिक्स का स्क्वायर, सी का स्क्वायर मतलब टेन का स्क्वायर, क्योंकि सी हमारा टेन सेंटीमीटर तो टेन का स्क्वायर। तो ए स्क्वायर प्लस सिक्स का स्क्वायर हो गया thirty six equal to ten का स्क्वायर हो गया हंड्रेड। ये थर्टी सिक्स यहाँ प्लस में है, इक्वल टू उधर जाएगा वो हो जाएगा minus hundred minus thirty six, A square equal to hundred minus thirty six हो गया हमारा सिक्सटी फोर। ए स्क्वायर है, स्क्वायर इक्वल टू उधर जाएगा तो हो जाएगा रूट, तो ए हो गया हमारा सिक्सटी फोर का रूट यानी कि एट। तो हम लोग को एक साइड ये भी पता चल गया एट, एट सेंटीमीटर, मतलब हम लोग को लेंथ पता था, अब ब्रीथ भी पता चल गया आठ सेंटीमीटर, मतलब दोनों साइड का एक साइड छः सेंटीमीटर है और दूसरा साइड हमारा आठ सेंटीमीटर है। तो उसी हिसाब से हम एरिया का फॉर्मूला डाल के बना लेंगे। एरिया का फॉर्मूला है लेंथ इंटू ब्रीथ, तो छः सेंटीमीटर है एक साइड और दूसरा साइड हमारा एट सेंटीमीटर है, तो छः centimetre into eight centimetre, six into eight forty eight centimetre into centimetre, forty eight centimetre का स्क्वायर। तो हम लोग इस तरह से इसका एरिया भी निकाल लिए। चलिए अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, question number five. Question number five देखते हैं क्या है question number five. The length of a rectangle is eight centimetre and the width is five centimetre. एक तो रेक्टेंगल है जिसका लेंथ जो है आठ सेंटीमीटर है और ब्रिथ जो है फाइव सेंटीमीटर है। If the length is greater by two centimetre, अगर लेंथ को बढ़ाया जाता है दो centimetre, what should the width, तो उस समय में विड्थ चौड़ाई कितना होगा, so that the new rectangle has the same area of the first one, जिससे जो नया रेक्टेंगल आएगा उसका एरिया भी क्या होगा, सेम होगा, किससे, पुराने वाले से। तो पहले हम लोग इसका मतलब क्या हुआ, पुराने वाले का एरिया जितना है नए वाले का भी एरिया उतना ही है। तो पहले हम लोग पुराने वाले का एरिया निकाल लेते हैं। लेंथ इंटू ब्रीथ, लेंथ हमारा पाँच सेंटीमीटर था, ब्रीथ हमारा आठ सेंटीमीटर था, तो हो गया हमारा फोर्टी सेंटीमीटर का स्क्वायर। अभी हम लोगन दूसरा नया वाला का एरिया का भी वही फॉर्मूला है, लेंथ इंटू ब्रीथ। तो पुराना वाला का एरिया जितना आया, नया वाले का भी एरिया उतना ही आया। हाँ, नया वाला का लेंथ क्या है, दो सेंटीमीटर बढ़ा दे रहे हैं, तो आठ सेंटीमीटर प्लस दो सेंटीमीटर, तो ये हो जाएगा हमारा टेन सेंटीमीटर। और ब्रीथ उस सिचुएशन में कितना होगा ये हमको निकालना है, तो निकाल लेंगे। तो टेन सेंटीमीटर यहाँ इंटू में है, इक्वल टू के इधर आएगा तो ये डिवाइड हो जाएगा। तो देखिए एक जीरो इंटू का एक जीरो डिवाइड का कट गया, सेंटीमीटर के स्क्वायर मतलब दो टू सेंटीमीटर, यहाँ एक सेंटीमीटर, तो सेंटीमीटर कट गया, इसके स्क्वायर कट गया, तो बी आ गया हमारा फोर सेंटीमीटर, फोर सेंटीमीटर, तो बी आ गया हमारा फोर सेंटीमीटर। Thank you.